Women's T twenty world cup Australia ने एक सौ इक्यावन रन बनाए। विमेंस टी20 वर्ल्ड कप के करो या मरो मैच में भारत को ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ बावन रन का टारगेट दिया है। शारजाह में रविवार को ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बैटिंग चुनी। टीम ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर एक सौ इक्यावन रन बनाए। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर उसे ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए यह बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं ताकि मैं आपको thanks बोल सकूं। साथ ही साथ फेसबुक पेज पर देख रहे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं ताकि आपको भी मैं thanks बोल सकूं। वीडियो को लाइक एवं शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता और हमें यह मालूम चलता है कि हमारी वीडियो कहां कहां देखी जा रही है। साथ ही साथ इससे हमारा हौसला बढ़ता है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। विमेंस टी20 वर्ल्ड कप के करो या मरो मैच में भारत को ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ बावन रन का टारगेट दिया है। शारजाह में रविवार को ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बैटिंग चुनी। टीम ने 20 ओवर में 8 विकेट खोकर एक सौ इक्यावन रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया से ग्रेस हैरिस ने 40, ताहलिया मैकग्रा ने 32 और एलिस पेरी ने 32 रन बनाए। भारत से दीप्ति शर्मा और रेणुका सिंह ने 2 से 2 विकेट लिए। भारत ने 9 ओवर के बाद 3 विकेट के नुकसान पर तिरसठ रन बना लिए हैं। टीम से हरमनप्रीत कौर और दीप्ति शर्मा क्रीज पर हैं। स्मृति मंधाना 6, जेमिमा रोड्रिग्ज 16 और शेफाली वर्मा 20 रन बनाकर आउट हुई। मेगन शट, सोफी मोलिनिक्स और एशले गार्डनर को एक से एक विकेट मिला। ऑस्ट्रेलिया की रेगुलर कप्तान एलिसा हीली की जगह ताहलिया मैकग्रा ने टॉस कराया। हीली आज के मैच में नहीं खेल रही हैं। हीली शुक्रवार को पाकिस्तान के खिलाफ मैच में बल्लेबाजी करने के दौरान चोटिल हो गई थी। उनके दाहिने पैर में चोट लगी थी। वहीं तेज गेंदबाज टायला व्लामिनेक की जगह ऑलराउंडर हीथर ग्राहम को ऑस्ट्रेलिया टीम में शामिल किया गया है। शुक्रवार को पाकिस्तान के खिलाफ मैच के दौरान उनका शोल्डर डिसलोकेट हो गया था। टायला बाकी बचे टूर्नामेंट से बाहर हो गई है।
ऑस्ट्रेलिया ने पहले ओवर में सात रन बनाए। इसमें एक चौका भी लगा। टीम के लिए बेथ मूनी और ग्रेस हैरिस ने ओपन किया। भारत के लिए पहला ओवर रेणुका सिंह ने किया। ऑस्ट्रेलिया के लिए तीसरा ओवर काफी खराब रहा। टीम ने इस ओवर में दो विकेट खो दिए। रेणुका सिंह ने ओवर की चौथी बॉल पर बेथ मूनी और पांचवी बॉल पर जॉर्जिया वेरहम को आउट किया। मूनी ने दो रन बनाए। जॉर्जिया खाता भी नहीं खोल सकी। ऑस्ट्रेलिया ने पावरप्ले में दो विकेट गंवा दिए। इस दौरान टीम ने सैंतीस रन बनाए। पहले छह ओवर में बेथ मूनी और जॉर्जिया वेरहम का विकेट गिरा। भारत के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया विमेंस टीम की कप्तानी कर रही ताहलिया मैकग्रा ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक हज़ार रन पूरे कर लिए हैं। वह सैंतीसवीं टी ट्वेंटी पारी ही खेल रही हैं। इसी के साथ वह ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे कम पारियों में एक हज़ार रन बनाने वाली प्लेयर बन गईं। उन्होंने मेग लैनिंग का रिकॉर्ड तोड़ा, जिन्होंने 38 पारियों में 1000 टी ट्वेंटी रन पूरे किए थे। ऑस्ट्रेलिया ने पहले 10 ओवर में पैंसठ रन बनाए। इस दौरान टीम ने दो विकेट भी गंवाए। बेथ मूनी और जॉर्जिया वेरहम के शुरुआती विकेट के बाद ताहलिया मैकग्रा और ग्रेस हैरिस ने टीम को संभाला। ग्यारहवें ओवर में ताहलिया मैकग्रा और ग्रेस हैरिस ने तीसरे विकेट के लिए 50 पार्टनरशिप कर ली। रेणुका सिंह के खिलाफ ओवर की पहली बॉल पर हैरिस ने दो रन लेने के साथ मैकग्रा के साथ 50 रन की साझेदारी पूरी की। ऑस्ट्रेलिया का दूसरा विकेट 17 रन के स्कोर पर गिरा था। बारहवें ओवर की तीसरी बॉल पर ऑस्ट्रेलिया की कप्तानी ताहलिया मैकग्रा को जीवनदान मिला। भारतीय कप्तान हरमनप्रीत कौर ने कवर्स पोजीशन पर उनका आसान कैच छोड़ दिया। राधा यादव ने फिर पांचवीं गेंद पर मैकग्रा को स्टंपिंग कराकर पवेलियन भेज दिया। मैकग्रा ने 26 बॉल पर चार चौकों की मदद से 32 रन बनाए। चौदहवें ओवर में दीप्ति शर्मा ने ऑस्ट्रेलिया का चौथा विकेट लिया। उन्होंने ओवर की दूसरी बॉल पर ग्रेस हैरिस को मिडविकेट पोजीशन पर स्मृति मंधाना के हाथों कैच कराया। हैरिस ने 41 बॉल पर पांच चौकों की मदद से 40 रन बनाए। उन्होंने ताहलिया मैकग्रा के साथ तीसरे विकेट के लिए बासठ रन की पार्टनरशिप की थी।
ऑस्ट्रेलिया ने पंद्रहवें ओवर में 100 रन पूरे कर लिए। पूजा वस्त्राकर के खिलाफ ओवर की तीसरी बॉल पर एशले गार्डनर ने चौका लगाया। इसी के साथ टीम की सेंचुरी भी पूरी हो गई। गार्डनर के साथ एलिस पेरी भी क्रीज पर मौजूद रहीं। पंद्रहवें ओवर की आखिरी बॉल पर पूजा वस्त्राकर ने एशले गार्डनर को कैच आउट करा दिया। ओवर की आखिरी बॉल वस्त्राकर ने बाउंसर फेंकी, गार्डनर ने शॉट खेला, लेकिन कवर्स पोजीशन पर राधा यादव के हाथों कैच हो गई। गार्डनर ने छह गेंद पर छह रन बनाए। सोलहवें ओवर में ऑस्ट्रेलिया की batter Phoebe Litchfield umpiring error के कारण आउट होने से बच गईं। ओवर की दूसरी बॉल दीप्ति शर्मा ने गुड लेंथ पर फेंकी, लेफ्ट हैंडर लीचफील्ड ने रिवर्स स्वीप खेला। बॉल उनके पैड्स पर लगी। भारत ने अपील की और अंपायर ने एलबीडब्ल्यू का फैसला सुना दिया। लीचफील्ड ने रिव्यू लिया। रिप्ले में दिखा कि बॉल लेग स्टंप के बाहर पिच हुई थी। हालांकि लीचफील्ड रिवर्स स्वीप खेलकर राइट हैंडर हुई थी, इसलिए पिचिंग आउटसाइड लेग नहीं दी जा सकती थी। अंपायर ने इसके बावजूद बॉल की पिचिंग आउटसाइड लेग मानी और लीचफील्ड not out रह गई। उन्नीसवें ओवर में दीप्ति शर्मा ने एलिस पेरी को कैच आउट कराया। पेरी ने 23 गेंद पर 32 रन बनाए। उनकी पारी में दो चौके और एक छक्का शामिल रहा। पेरी ने फीब लीचफील्ड के साथ छठे विकेट के लिए 33 रन की पार्टनरशिप की। बीसवें ओवर में भारत ने दो विकेट लिए। श्रेयांका पाटिल ने चौथी बॉल पर एनाबेल सदरलैंड को बोल्ड किया। पांचवी बॉल पर सोफी मोलेनिक्स रन आउट हो गई। सदरलैंड 10 रन बनाए, सोफी खाता भी नहीं खोल सकी। शारजाह में टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने आठ विकेट खोकर एक सौ बावन रन बना दिए। टीम से ग्रेस हैरिस ने 40 रन बनाए। एलिस पेरी और ताहलिया मैकग्रा ने 32 से 32 रन की पारी खेली। फीब लीचफील्ड ने 15 और एनाबेल सदरलैंड ने 10 रन बनाए। भारत से दीप्ति शर्मा और रेणुका ठाकुर ने दो से दो विकेट लिए। एक से एक विकेट पूजा वस्त्राकर, श्रेयांका पाटिल और राधा यादव को भी मिला। एक बैटर रनआउट भी हुई।